पृथ्वी करोड़ों वर्ष पुरानी, यह मंडल करोड़ों वर्ष पुराना, और इस करोड़ों वर्ष की यात्रा एक तरह से विकास की यात्रा है। चाहे वह मानव का विकास हो, चाहे समाज का विकास हो, विश्व का विकास हो, लेकिन ये तय है कि यह यात्रा एक विकास की यात्रा रही, सतत विकास की यात्रा रही। और जैसे जैसे विकास होता जाता है, वैसे ही वैसे ज्ञान ज्ञान का भंडार बढ़ते जाता है। हजारों वर्ष पूर्व जो मात्र दो या तीन विषय हुआ करते थे, जिसमें एक भाषा, एक गणित और एक आध और कोई विषय, समय के साथ साथ विषयों की संख्या बढ़ती गई, विषयों में विविधता बढ़ती गई और उन्हीं विविधताओं में एक विषय मानव भूगोल भी है। भूगोल जैसा शब्द से स्पष्ट है, भू यानी पृथ्वी, गोल एक ऐसी अवधारणा थी एक समय तक, और भूगोल का जैसे जैसे उसके विषय के रूप में विस्तार होता गया, जैसे जैसे भूगोल का दायरा बढ़ता गया, वैसे ही वैसे भूगोल के अंदर भी कई नए विषय आने लगे। आर्थिक भूगोल, राजनीतिक भूगोल, सामाजिक भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल और एक मानव भूगोल। मानव भूगोल एक वैज्ञानिक विषय है, यानी इसमें तर्क, कारण, प्रकार और उसके निवारण, इन सब पर बातें होती हैं। ये सतत रूप से जो मानव और वातावरण, मानव और प्रकृति के बीच में जो सतत रूप से परिवर्तन होते जा रहा है, उस परिवर्तन का अध्ययन ही मानव भूगोल का कार्यक्षेत्र है। मैं पुनः दोहरा दूं, ये जो परिवर्तनशील घटना मानव और पर्यावरण के बीच में जो है, प्राकृतिक वातावरण के बीच में है, यही एक तरीके से मानव भूगोल का एक अभिन्न विषय है।
पृथ्वी के दो तत्व हैं, प्रमुख तत्व। एक प्राकृतिक पर्यावरण और दूसरा जैविक पर्यावरण। मानव जो है वो जैविक पर्यावरण का एक हिस्सा है। प्राकृतिक पर्यावरण, प्राकृतिक वातावरण तो वो है जो प्रकृति से आया हुआ है, जिसमें हम कह सकते हैं जल, मृदा, नहर, तालाब, मिट्टी, जलवायु, वन, वनस्पति, जीव जंतु आदि आते हैं, जो प्रकृति से आए हैं। और मानव निर्मित जो हैं, उनमें हम बात करें तो कुछ दूसरी चीज़ें आती हैं, जैसे मानव निर्मित हम कह सकते हैं गाँव, शहर, सड़कें, मकान आदि आदि। सो इस प्रकार दो दो तत्वों के बारे में जो पृथ्वी के जो दो तत्व हैं, उसमें से एक तत्व जैविक वातावरण का मानव है, जैविक पर्यावरण का मानव है, और हम उसका प्राकृतिक वातावरण से उसके संबंध का अध्ययन ही मानव भूगोल का हिस्सा है। इन दोनों के बीच की घटती घटनाएँ, मानव और पर्यावरण के बीच में जो भी घट रहा है, परिवर्तन हो रहा है, वो स्थानीय परिवेश में हो रहा होगा, स्थानीय कारणों से हो रहा होगा, सामाजिक कारणों से हो रहा होगा, या सांस्कृतिक कारणों से हो रहा होगा, आर्थिक भिन्नताओं से हो रहा होगा। तो ये जो भिन्नताएँ हैं, ये भिन्नताओं का अध्ययन भी मानव भूगोल का हिस्सा है। लेकिन मैं पुनः इस बात पर जोर दूँगा कि मानव भूगोल में मानव और पर्यावरण के परस्पर बदलते संबंधों का अध्ययन किया जाता है और उसमें जो स्थानीय बातें हैं, बेहतर समझ के लिए उन स्थानीय बातों को, स्थानीय मामलों को उसमें समावेशित किया जाता है और ताकि बेहतर परिणाम, बेहतर निष्कर्ष इन भिन्नताओं के निकल सकें। मानव क्रियाकलाप, आचार विचार, रहन सहन और भौतिक वातावरण पर इनका असर। हम जैसा रह रहे हैं, हमारे रहने का असर वातावरण पे क्या पड़ रहा है, भौतिक वातावरण पे, प्राकृतिक वातावरण पे क्या पड़ रहा है, कितना अच्छा है, क्या यही विकास है, क्या ये विकास की प्रक्रिया के साथ है या इसमें कुछ परिवर्तन की आवश्यकता है। इस पारस्परिक परिवर्तनशील संबंध के अध्ययन को ही मैं पुनः दोहराऊंगा, मानव भूगोल कहते हैं। और यह विषय अपने स्वतंत्र रूप में लगभग 19वीं शताब्दी में आया, यानी गत सौ डेढ़ सौ वर्ष पूर्व ही मानव भूगोल एक स्वतंत्र विषय के रूप में सामने आया, इसका जन्म हुआ। फ्रेडरिक रेटजेल, जो एक प्रसिद्ध जर्मन भूगोलवेत्ता थे, उन्हें मानव भूगोल का जन्मदाता माना जाता है, फ्रेडरिक रेटजेल। सन अठारह में, यानी 1882 में एंथ्रोपोजियोग्राफी ग्रंथ की रचना कर उन्होंने मानव भूगोल की नई शाखा को जन्म दिया। पृथ्वी एवं मानव के परस्पर संबंधों को मानव भूगोल ने एक नई दिशा दी। ये जो दोनों के बीच के संबंध हैं, उसको नई दिशा देने का कार्य किया इन्होंने, इनकी पुस्तक ने। भौतिक वातावरण और मानव के पारस्परिक अंतर संबंधों का विश्लेषण भी किया। भौतिक वातावरण एवं मानव, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं, लेकिन दोनों ही क्रियाशील हैं। क्रियाशील का अर्थ यह है कि दोनों में सतत रूप से परिवर्तन हो रहा है, जो दिखलाई भी देता है। एक और भौतिक वातावरण, ये सतत रूप से आदिकाल से बदल रहा है और ऐसे ही मानव भी जैसा हमने जाना है, ये भी लाखों वर्षों से सतत रूप से बहुत धीरे धीरे बदल रहा है, इसमें परिवर्तन हो रहा है, इसीलिए इसे क्रियाशील कहते हैं। मानव भूगोल इन्हीं संबंधों को एक एक तरह की संकल्पना प्रदान करता है। संबंधों के बीच में एक तादात्म्य बताता है, इन दोनों के बीच में किस तरीके से जोड़ है, यह मानव भूगोल से स्पष्ट होता है। इस आधार पर मानव भूगोल की जो परिभाषाएँ भूगोलवेत्ताओं ने दी हैं चलिए थोड़ा देखें कि उनकी परिभाषाएँ क्या हैं और कौन-कौन से भूगोलवेत्ता ने क्या-क्या कहा है। अमेरिकी भूगोलवेत्ता जो एक महिला थी, श्रीमती सैम्पल, उनके अनुसार क्रियाशील मानव व गतिशील पृथ्वी, मैं दोहरा दूँ, क्रियाशील मानव व गतिशील पृथ्वी के परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन ही मानव भूगोल है। यानी निष्कर्ष, परिवर्तनशील जो संबंध हैं, इनका अध्ययन ही मानव भूगोल कहलाता है। दूसरा, फ्रांसीसी भूगोलवेत्ता विडाल डी ला ब्लाश, ये बहुत ही प्रसिद्ध भूगोलवेत्ता हैं विडाल डी ला ब्लाश। उन्होंने कहा है कि मानव जाति एवं मानव समाज प्राकृतिक वातावरण के अनुसार ही विकसित होते हैं। यानी प्राकृतिक वातावरण का असर मानव जाति और मानव समाज पे पड़ता है और इस वातावरण का ही परिणाम है कि उसमें सतत रूप से परिवर्तन आता है और यही मानव भूगोल के अध्ययन का मार्ग प्रशस्त करता है। इसी से मानव भूगोल का अध्ययन होता है, यानी पर्यावरण का असर मानव पर होने का।
तीसरी परिभाषा दी है जीन ब्रून्स ने, जिनके अनुसार मानव भूगोल उन सभी तथ्यों का अध्ययन है जो मानव के क्रियाकलाप से प्रभावित हैं। यानी व्यक्ति जो भी कर रहा है, मानव जो भी कर रहा है, उसका जो प्रभाव पड़ रहा है पर्यावरण पर, वातावरण पर, धरातल पर, यही मानव भूगोल का अध्ययन का हिस्सा है। मानव भूगोल उन सभी तथ्यों का अध्ययन है जो मानव के क्रियाकलाप से प्रभावित है और जिन्हें हमारे ग्रह के धरातल पर घटित होने वाली घटनाओं में से छांट कर एक विशेष श्रेणी में रखा जा सकता है। चौथे विद्वान डिमांजिया, वे भी स्वयं फ्रांस के हैं। उन्होंने जो परिभाषा दी है उसके अनुसार मानव भूगोल को मानव समुदायों और समाज के भौतिक वातावरण से संबंध का अध्ययन, यानी ये परिभाषा भी मानव और वातावरण के बीच के संबंधों की ओर ही इशारा करती है और ये संबंध सतत रूप से क्रियाशील हैं, सतत रूप से परिवर्तनशील हैं। हंटिंगटन के अनुसार मानव भूगोल को प्राकृतिक वातावरण तथा मानवीय क्रियाकलापों एवं गुणों के संबंध स्वरूप और वितरण के अध्ययन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। यानी हंटिंगटन ने भी उन्हीं दो बिंदुओं की ओर इशारा किया है मानव भूगोल के अध्ययन के लिए, मानव भूगोल के विषय के लिए, प्राकृतिक वातावरण और मानवीय क्रियाकलाप। छठवीं परिभाषा आती है मिस्टर डेविस के अनुसार। वहाँ भी उनके अनुसार मानव भूगोल मुख्यतः प्राकृतिक वातावरण और मानव क्रियाकलापों के बीच के परस्पर संबंध के परिणाम के पार्थिव स्वरूप की खोज है अथवा प्राकृतिक वातावरण के नियंत्रण को उसके आधार के रूप में सिद्ध करने का प्रयास। यानी एक कदम ये मिस्टर डेविस थोड़ा आगे गए हैं परिभाषा में और उन्होंने कहा है कि प्राकृतिक वातावरण को नियंत्रण करने का आधार जो है, नियंत्रण करने का जो प्रयास है, वह मानव भूगोल का एक हिस्सा होता है। अमेरिकी विद्वान व्हाइट एंड रेनेट, इन्होंने मानव भूगोल को पारिस्थितिकी विज्ञान माना है। मैं पुनः दोहरा दूँ, पारिस्थितिकी विज्ञान। उनके अनुसार प्राथमिक रूप से मानव पारिस्थितिकी है, यानी परिस्थिति के अनुसार बदलता है और मानव समाज का पृथ्वी की पृष्ठभूमि के संबंध में अध्ययन है। तो ये एक बहुत समझने की बात है कि इन्होंने बड़ा स्पष्ट इसको नाम ही दे दिया है, पारिस्थितिकी विज्ञान।
ये जो परिभाषाएँ अभी हमने देखी, समझी, उसके अनुसार ये स्पष्ट है कि मानव भूगोल वह विज्ञान है जिसके अध्ययन का एक पक्ष मानव तथा उसके क्रियाकलाप और दूसरे पक्ष उसके प्राकृतिक वातावरण की शक्तियाँ एवं उसका प्रभाव है। मैं पुनः दोहरा दूँ कि इस परिभाषाओं का निचोड़ क्या है। एक ओर मानव और उसके क्रियाकलाप और दूसरी ओर प्राकृतिक वातावरण और उसकी शक्तियाँ। ये इन दोनों के बीच का जो संबंध है, इन दोनों के बीच में जो गतिशीलता है, परिवर्तनशीलता है, इसका अध्ययन, कारण, प्रकारण, यही मानव भूगोल का हिस्सा माना जाता है। किसी प्रदेश में निवास करने वाले मानव समुदाय और वहाँ के प्राकृतिक एवं सांस्कृतिक वातावरण में परस्पर कार्यात्मक संबंध होता है। इन दोनों के बीच में एक संबंध रहता है। प्राकृतिक जो वातावरण है और वहाँ जो रहते हैं, इनके बीच में एक रिलेशन होता है। विश्व की सभी क्रियाओं का केंद्र मानव है। मानव सभी प्रकार के प्राकृतिक तत्व तथा सांस्कृतिक तत्व सांस्कृतिक तत्वों से अर्थ है जनसंख्या, मकान, बस्ती, कृषि, विनिर्माण, उद्योग, परिवहन, इन सब का उपयोग करता है मानव। और साथ ही वो प्राकृतिक तत्वों का भी उपयोग करता है जिसमें भूमि, जल, मिट्टी आदि आ सकती है। यही मानव के अध्ययन का केंद्र बिंदु है। मानव भूगोल भौतिक वातावरण बनाम मानव जनित सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक परिवर्तनों की कहानी है। मानव भूगोल भौतिक वातावरण और मानव जनित मानव द्वारा बनाए गए परिवर्तनों के बदलते हुए संबंधों का अध्ययन है। जैसा मैंने पहले बताया कि भौतिक वातावरण क्या है, उसमें क्या-क्या समावेशित हैं। जल, वायु, नदी, पानी, मिट्टी, हवा आदि आदि। और मानव निर्मित क्या है? गाँव, शहर, नहर, सड़कों का जाल, रेल का जाल, बंदरगाह, ये जो मानव के द्वारा जो बनाए गए हैं, यानी जो प्राकृतिक रूप से जो यहाँ पर नहीं आए इस धरती पर, इस पृथ्वी पर, इन परिवर्तनों की कहानी, इन परिवर्तनों की दास्तान ही मानव भूगोल का एक अभिन्न अंग है। उदाहरण के लिए जैसा मैंने बताया, गाँव, शहर, नगर वगैरह मानव द्वारा बनाए गए हैं।
ये मानव निर्मित चीज़ें हमें ऐसा लगता है कि हमें विकास की ओर ले जा रही हैं। गाँव हमने बनाए, हमारा विकास हुआ, फिर वे गाँव शहर बने, ज़्यादा विकसित हुए, फिर और विकसित हुए, ट्रेन आई, रेल आई, फिर रेलों का जाल आया, परिवहन व्यवस्था बनी, सड़कें बनी, फिर सड़कों का जाल बना, इसे हम विकास मानते हैं। और मानव द्वारा प्रभावित विकास, जिसमें उसने प्रकृति के प्रकृति के ऊपर हावी होकर कुछ चीज़ों का निर्माण किया है। एक बहुत बढ़िया उदाहरण इसका है स्वेज कैनाल, स्वेज नहर। स्वेज नहर जो है वह मनुष्य द्वारा बनाई गई है, मानव निर्मित नहर है। और ये करीब अठारह से अठारह यानी आज से करीब डेढ़ सौ वर्ष पूर्व ये बनाई गई। और जब ये नहर बनाई गई तो नहर बनाने के लिए ज़मीन काटी जाती है, तो एक थोड़ी दूरी की ज़मीन काट दी गई तो उससे क्या हुआ, लाल सागर और भूमध्य सागर मिल गए, यानी हमने सागरों को मिला दिया। प्रकृति पर हमारा, हम थोड़ा हावी हुए और हमने दो सागरों को मिलाने के लिए एक नहर बना दी, ज़मीन को काट दिया। आप जैसा देखेंगे, ज़मीन काटने से, उतनी ज़मीन काटने से एशिया और अफ्रीका जो दो महाद्वीप थे प्राकृतिक रूप से जो हजारों वर्षों से जुड़े हुए थे, वे दोनों अलग हो गए और परिवहन का मार्ग बन गया, समुद्री परिवहन का रास्ता बन गया। जैसा कि नक्शे से स्पष्ट है, लंदन से भारत, इंग्लैंड से भारत आने के लिए यदि 12,800, 12,900 मील की यात्रा यदि पूर्व में समुद्र से करनी होती थी, जो अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका से होते हुए केप ऑफ गुड होप और फिर बम्बई, वह यात्रा इस नहर के बनने से लगभग 4,800 मील की लंबाई कम हो गई, क्योंकि अब बम्बई से स्वेज कैनाल होते हुए पूरे अफ्रीका को छोड़ते हुए हम सीधा लंदन पहुँच सकते हैं। क्या ये विकास है? वास्तव में इसमें मनुष्य ने अपने हित को ध्यान में रखकर ये नहर बनाई और इससे बहुत ज़्यादा परिवर्तन आए।
आर्थिक परिवर्तन आए, भौगोलिक परिवर्तन तो हुआ ही, साथ ही साथ ये बिंदु आपको बहुत याद रखना होगा कि ये स्वेज नहर जो है, स्वेज कैनाल, इसका राजनीतिक असर भी बहुत पड़ा। और न जाने जब से ये नहर बनी है तब से कितनी प्रतिद्वंदिता विभिन्न देशों के बीच में इसको लेकर है, कितनी लड़ाइयाँ इसके लिए लड़ी गई होंगी, कितना तनाव विश्व में आया होगा स्वेज कैनाल को, स्वेज नहर को नियंत्रित करने के लिए। ये तो हुई एक ऐसी घटना जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है और उस हमारा विकास उसमें दिखता है। लेकिन हमने जो विकास किया है गत हजारों वर्षों में और विशेष रूप से गत 300-400 वर्षों में, इस विकास ने कुछ अन्य खामियां, कुछ अन्य बातें पैदा की। ओजोन की जो परत है उस परत में छेद हो गया है और आप जानते हैं कि ओजोन की परत में छेद होने का क्या दुष्परिणाम हुआ है कि उससे जो सूरज की किरणें हैं वह हमारी धरती पर उसका जो रेडिएशन है उसका बड़ा बुरा प्रभाव पड़ रहा है और मानव जाति पर इसका बहुत बुरा प्रभाव पड़ रहा है। धरती का जो तापमान है, जो स्वाभाविक तापमान हुआ करता था, वह भी बढ़ गया है। साथ ही हिम नदियां यानी ग्लेशियर की यदि हम बात करें, ग्लेशियर जिसे हिम नदी कहते हैं, वे ग्लेशियर भी अब अपनी जगह से पीछे हट गए हैं। यानी क्योंकि हटे क्यों हैं पीछे? क्योंकि बहुत कुछ वो पानी में बदल गया है। और पानी में ग्लेशियर का बदलना क्यों? क्योंकि बढ़ते तापमान में बर्फ जो है वह पिघलने लगी, ग्लेशियर जो है पिघलने लगे। इस प्रकार बहुत सा पानी ग्लेशियर से होते हुए समुद्र में जा रहा है, महासागर में जा रहा है और शंका है कि आने वाले समय में ये समुद्र, ये महासागर, इनकी जो ऊंचाई है, जो प्राकृतिक ऊंचाई थी, वह ज़्यादा हो जाएगी। यानी एक दो इंच पानी की ऊंचाई बढ़ सकती है समुद्री पानी की, और एक दो इंच समुद्री पानी का बढ़ना कितना खतरनाक हो सकता है, यह समझने की बात है। तो इस प्रकार ये ओजोन लेयर की जो मैंने बात की, ये इसका जो कंसंट्रेशन लेवल था, जिसको हम जानते हैं कि ओजोन का घनत्व, 1974 में इसका कंसंट्रेशन उनके यूनिट में यदि बात करें तो 500, साढ़े चार सौ से 500 था, और अब 2020 यानी लगभग 45 वर्ष हो गए हैं, 45 वर्ष में इसका कंसंट्रेशन लेवल साढ़े चार सौ, पाँच सौ से घटकर लगभग डेढ़ सौ, दो सौ के बीच है।
ये एक बहुत खतरनाक स्थिति है और लगभग हम न्यूनतम स्तर पे जा रहे हैं। और यदि यही परिवर्तन रहा तो विश्व की जलवायु में भयावह परिवर्तन आएँगे जो शायद मानव जाति के लिए हितकारी नहीं होगा। कुल मिला के निष्कर्ष ये है कि मानव भूगोल में हम उसी बात का अध्ययन करते हैं कि ये परिवर्तन हमें किस दिशा में ले जा रहे हैं और प्राकृतिक परिवर्तनों का हम पर क्या प्रभाव पड़ रहा है। मानव के द्वारा किए जा रहे प्राकृतिक परिवर्तन जो हैं, प्रकृति में जो हो रहे हैं, इसका क्या प्रभाव पड़ रहा है। ओजोन के अपक्षय के अलावा और भी जो हानिकारक परिवर्तन जो मैंने बताया, जैसे ग्लेशियर का मैंने बताया, हिम नदियों का बताया, आदि आदि अनेक परिवर्तन ये सब होते रहे हैं। मानव भूगोल के इन परिवर्तनों के अध्ययन के साथ हम ये भी जानना चाहेंगे कि किस प्रकार ये परिवर्तन हुए, इनका क्रम क्या था और मानव भूगोल में जो अलग-अलग विचारधाराएँ हैं वे किस तरह की हैं। इसके साथ ही इन परिवर्तनों की प्रक्रिया कितनी स्लो रही, कितनी तीव्र रही, यह भी मानव भूगोल में अध्ययन का एक विषय है। इस प्रकार भौतिक वातावरण का मानव द्वारा बृहत स्तर पर परिवर्तन किया गया। ये सब जो मैंने बातें की, रेल, गाँव, खेत, उद्योग, ओजोन लेयर, हिमशिखर आदि आदि, ये एक बहुत बड़े स्केल पर मानव के द्वारा ये परिवर्तन किए गए। और साथ ही ये बात भी तय है कि प्रकृति ने भी मानव जीवन को प्रभावित किया है।